कल ncb के खिलाफ एक एफिडेविट दर्ज हुआ। प्रभाकर सैल ने ये बयान जारी किया कि ncb ने ये सब कुछ पैसों के लिए किया। Sameer Wankhede को लेकर भी बहुत सारे खुलासे प्रभाकर ने दिए। मीडिया में, पब्लिक डोमेन में ये पूरी बात आ चुकी है। इसी के साथ Sameer Wankhede की जांच होनी चाहिए, इसकी लोग डिमांड करने लग गए कि जो भी रेड थी इस ड्रग्स मामले की रेड और प्रभाकर का ये जो बयान है इस पर जांच होनी चाहिए। तो ncb के डायरेक्टर ने कहा कि हम इसकी जांच हमारे इंटरनल लेवल पर कर लेंगे, विजिलेंस डिपार्टमेंट इसकी जांच कर लेगा। और साथ ही Sameer Wankhede ने कल एक अर्जी दी थी कि ये जो जांच के लिए कहा जा रहा है इस जांच से उन्हें प्रोटेक्शन दिया जाए, क्योंकि ऑलरेडी जांच जो है ncb कर रहा है। साथ ही शुरुआत से ही कुछ लोग हैं जो Sameer Wankhede को फ्रेम करने की कोशिश कर रहे थे, शुरुआत से ही कह रहे थे कि तुम्हारी जॉब जाएगी, तुम जेल जाओगे, ये बातें कह रहे थे। तो वही लोग हैं जो Sameer Wankhede को फिक्स करना चाह रहे हैं, इसीलिए ये इंक्वायरी जो कोर्ट के थ्रू है ये Sameer Wankhede पर नहीं हो, इसकी एक Request उन्होंने दी थी। अब सुनने में आ रहा है कि Sameer Wankhede को तगड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने उनकी इस Request को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया है। सेशंस कोर्ट जहां पर Sameer Wankhede ने ये Request दी थी, वहां से जवाब आया है। कोर्ट ने कहा है कि ये मामला हमारे हाथ में नहीं है, इसकी बातचीत हाई कोर्ट में चल रही है, ऐसे में प्रोटेक्शन देना हमारे बस की बात है ही नहीं। Sameer Wankhede को राहत देने से कोर्ट ने इनकार कर दिया है। Sameer Wankhede निकले थे रेड करने, लेकिन ना चाहते हुए भी वो एक कंट्रोवर्सी का हिस्सा हो गए। aryan khan की बेल, cruise ड्रग मामले की बात होने से ज्यादा अब Sameer Wankhede पर ही उंगलियां उठ गई है। ऐसे में ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या इस केस को अभी भी कोर्ट में Sameer Wankhede ही लीड करेंगे? aryan khan की बेल पर कल सुनवाई है, तो क्या Sameer Wankhede वहां पर होंगे या Sameer Wankhede को इस केस से ही हटा दिया जाएगा? ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि उनके ऊपर इंक्वायरी बैठ चुकी है और कई सारे लोग अब सोशल मीडिया पर ये हल्ला करने लगे हैं कि Sameer Wankhede जब तक क्लीन चिट नहीं साबित होते तब तक उन्हें रिजाइन कर देना चाहिए, उन्हें इस पोस्ट से हटा देना चाहिए। तो जो मुद्दा था वो ड्रग्स मामले का था, लेकिन अब मुद्दा ncb का हो गया है, ncb की इस रेड का हो गया है और सवाल ncb के लोगों पर ही उठने लगे हैं। इस तरीके से इस मामले को अब पॉलिटिकल तूल दे दिया गया है।